हे दोस्तों, welcome to Wifi Classes. मेरा नाम है गौरव और आज मैं आपके लिए अगेन most Important vocabulary का पार्ट सिक्स लेकर आया हूं दोस्तों, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप अगर ईमानदारी से फुल फोकस के साथ इस वीडियो को देखते हैं तो आपके दो नंबर बिल्कुल पक्के होंगे दोस्तों, गारंटी इस बात की। और अगर आपने बाकी के part one, two, three and four and five नहीं देखे हैं दोस्तों तो आप गलती कर रहे हैं। अगर आप सिंसियर और लाइफ में सच में ग्रोथ चाहिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, सारे पार्ट देख लेना, बहुत ग्रोथ होगी दोस्तों, ईमानदारी से पढ़िएगा। और कुछ लोगों को कन्फ्यूजन होता है भैया किस एग्जाम के लिए टारगेटेड है ये, C G L, C P O, C H S L, F cut, जहाँ जहाँ इंग्लिश पूछी जाती है वहाँ उन एग्जाम के लिए ये हेल्पफुल रहने वाला है ये वीडियो। ओके, अब मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि रेलवे के लिए आएगा, रेलवे में इंग्लिश आती नहीं है, तो जिस चीज़ में इंग्लिश आती है उस चीज़ का मैंने इसमें मेंशन किया है। ओके, चलो ईमानदारी से पढ़ना, your time is very precious, once an hour it is gone it will never come back. मैं इसलिए बोलता हूँ दोस्तों क्योंकि एक एक घंटे की कीमत है, जो दिन आज का निकल गया कभी लौट कर नहीं आएगा, इसलिए ईमानदारी से फोकस होकर पढ़ना, वरना सेंस नहीं निकलेगा पढ़ने का। पढ़ाएगा कौन? वर्ल्ड क्लास इंसान Gourav Tilthiya, जो कि मैं खुद हूँ। चलो भाई स्टार्ट करते हैं। 151 नंबर का देखो दोस्तों, क्योंकि एक, एक सौ पचास तक पढ़ा चुका हूँ। 151 होता है कन्वोलेसे। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? कॉन्वेलेसे मतलब होता है रीगेन हेल्थ आफ्टर इलनेस। दोस्तों जो बीमारी के बाद जो इंसान की तबीयत ठीक होने लगती ना, जो अपनी हेल्थ रीगेन करता है, उस वर्ड को बोलते हैं कन्वोलेसे। और उसका पूरा वर्ड क्या बोलेंगे? कन्वोलेसेंस, S E N C आखिरी में यहाँ लग जाएगा, तो उसको बोलते हैं पुनः स्वास्थ्य, मतलब स्वस्थ हो जाना। जैसे अभी कोई कोविड में कुछ लोग बीमार हो गए हैं तो वो क्या द-, गोली दवाई खा के वापस अच्छे हो रहे हैं ना, उस स्टेट को क्या बोलेंगे? कन्वोलेसे, है ना। अच्छा वर्ड है, ध्यान रखिएगा। ये कोविड का टाइम चल रहा है तो हो सकता है एग्जामिनर ये वाला वर्ड पूछ ले। सेकंड 152 होता है दोस्तों कन्वर्सेंट। कन्वर्सेंट मतलब क्या होता है? हैविंग नॉलेज ऑफ। देखो भाई मैंने ट्रिक ये बनाई थी इसकी कि कन्वर्स मतलब कन्वर्स करना, बात करना होता है। अगर आपके पास नॉलेज होगा तभी तो आप उस टॉपिक पे बात कर सकते हो, इसलिए इस वर्ड का नाम है कन्वर्सेंट, मतलब हैविंग नॉलेज ऑफ। किसी चीज़ का आपको अगर नॉलेज रहेगा तो उस वर्ड को बोलेंगे कन्वर्सेंट। तो कन्वर्सेंट आदमी कब होता है? जब उसके पास उस चीज़ का नॉलेज होता है तभी तो वो बात करेगा, वरना मुंह बंद करके मनगुना की तरह बैठा रहेगा। तो जिसके पास नॉलेज होगा वही बात करेगा भैया मार्केट में। तो इसको याद रखने के लिए ये होता है having knowledge of is the meaning of conversant. Okay, 153 क्या है दोस्तों? कन्विक्ट। कन्विक्ट मतलब क्या होता है? One proved guilty, to be proved guilty. मतलब ये देखो, जैसे वही जज में क्या, जज क्या होता है, किसी को सज़ा सुना देता है कि भैया आपने ये हरकत की, आपने मर्डर किया है, तो आपको गिल्टी सुनाई दिया जाता है, तो आपको पाँच साल की सज़ा हो गई या दस साल की हो गई या उम्र कैद की हो गई। तो इस वर्ड को बोलते हैं कन्विक्ट। कन्विक्ट मतलब किसी को दोषी साबित करना कि भाई इसने मतलब मर्डर किया था, इसको सज़ा हो गई दस साल की। तो सब लोग इस पर जो लांछन लगा रहे हैं ना, सब इसको बोल रहे हैं, तो ये प्रूव्ड गिल्टी प्रूव हो गया कि भैया हाँ इसी बंदे की गलती थी, है ना। समझ में आया? इसको बोलते हैं कन्विक्ट। अच्छा वर्ड है, ध्यान रखिएगा। सारे इंपॉर्टेंट वर्ड दोस्तों। और मैं फिर से बता देता हूं आपको कि ये प्लिन टू पैरामाउंट बुक का पूरा कलेक्शन है, मैंने बिल्कुल प्रॉपर टाइप किया है। अगर आपने इस वीडियो को देख लिया मतलब आपने plinth to Paramount, plinth to Paramount जो बुक है, जिस जो नीतू मैडम की है, वो आपने अच्छे से कर लिया। तो ईमानदारी से देख लेना, आपकी ग्रोथ बहुत होगी दोस्तों, because I really want to help you. ये हो गया।
फिर 154 क्या है दोस्तों, कन्वीवियलिटी। अच्छा वर्ड ये कन्वीवियलिटी, इसको बोलते हैं फ्रेंडली। ये बहुत ही प्यारा वर्ड है। इसमें क्या होता है, जो बंदे फ्रेंडली होते हैं, बिल्कुल मिलनसार होते हैं, प्यारे से होते हैं, उसको बोलते हैं फ्रेंडली। मान लो अमिताभ बच्चन के पास आप मिलने जाओगे तो अमिताभ बच्चन बिल्कुल फ्रेंडली बिहेवियर करेंगे आपसे, तो आप उस टर्म को बोल सकते हैं कन्वीवियलिटी, है ना। अगर आप किसी और मतलब अपने अपने दादाजी से मिलोगे तो वो कितने प्यार से बात करेंगे, तो वो भी एक टर्म कन्वीवियलिटी वाली हो जाएगी, है ना, कि बहुत फ्रेंडली आपके दादाजी अमिताभ बच्चन बहुत मतलब फ्रेंडली हैं, या जो भी रिस्पेक्टेड बंदा है बिल्कुल वो मतलब उसके लिए ये वाली टर्म यूज़ होगी, कन्वीवियलिटी, है ना। अच्छा वर्ड है, ये भी ध्यान रखिएगा। सारे अच्छे वर्ड दोस्तों, बस अगर आप फील करना सीख गए ना तो बहुत हेल्प मिलेगी। 155 कॉर्पोरल मतलब क्या होता है दोस्तों, बॉडीली। कॉर्पोरल मतलब जो जो चीज़ बॉडी से संबंधित है उसको बोलते हैं कॉर्पोरल। लोग बोलते हैं ना कि इसको कॉर्पोरल पनिशमेंट है ना मिलना चाहिए, तो मतलब बॉडीली पनिशमेंट मतलब बॉडी को पनिशमेंट देना चाहिए। जो पुलिस लोग मारती है तो वो क्या करती है, कॉर्पोरल पनिशमेंट देती है, मतलब बॉडी पर लट्ठे लट्ठ मारती है, तो उसको बोलते हैं कॉर्पोरल पनिशमेंट। याद आया? अब तो बिल्कुल याद रहेगा, जब ऐसी खतरनाक कॉमेडी वाली बात कर दो सबको याद रहता है। देखो 156 क्या होता है, कॉप्स। कॉप्स मतलब होता है दोस्तों a dead body of a person. भैया कोई बंदा जैसे कोविड नाइन्टीन बेचारा गरीब निपट गया तो उसको क्या बोलेंगे, कॉप्स बोलेंगे, कॉप्स, ठीक है। ये कॉप्स है, ये अच्छा वर्ड है, बिल्कुल ध्यान रखिएगा, C O R P S E, corpse, है ना। स्पेलिंग इसलिए बताता हूँ दोस्तों क्योंकि यहाँ से चार नंबर के क्वेश्चन आते हैं C G L C P O में, दो स्पेलिंग आती हैं, फ्री के नंबर होते हैं, इसलिए नंबर गलत नहीं होने चाहिए, है ना, स्पेलिंग गलत नहीं होनी चाहिए, ओके। 157 होते हैं कोरोबोरेट, कंफर्म और सपोर्ट। कोरोबोरेट मतलब होता है दोस्तों मतलब किसी मतलब सपोर्ट करना, मतलब उसमें साथ देना, उसको बोलते हैं कोरोबोरेट। अच्छा वर्ड है ये भी, इसकी स्पेलिंग देखो सबसे पहले स्पेलिंग क्या आएगी दोस्तों एग्जाम में, देखो मैं लिख के बताता हूँ, सी ओ, आप भी लिखने की कोशिश करो, मन में सोचो, C O double R O B O R A T E, corroborate, इसको बोलते हैं बिल्कुल कंफर्म करना और सपोर्ट करना, that means corroborate, okay. 158 क्या है दोस्तों, काउंटेनेंस। काउंटेनेंस मतलब क्या होता है, the expression of the face. दोस्तों अपने जो फेस पर जो एक्सप्रेशन आते हैं ना उसको बोलते हैं काउंटेनेंस। मान लो आपने कहीं मरा कुत्ता देख लिया रोड पे तो आपका मुंह कैसा हो जाएगा, अरे यार छी क्या है। मान लो आपने कोई प्यारी सी लड़की देख ली भैया तो दिल खुश हो जाएगा, अरे चेहरे पे स्माइल आएगी, क्या बात है, दिल गदगद हो जाएगा, है ना, मजा ही जाएगा बिल्कुल। तो आपके चेहरे पर जो फेस मतलब जो एक्सप्रेशन आएगा ना फेस पे बिल्कुल सुकून वाले, बिल्कुल एक, एक अलग ही खुशी वाला, तो उसको बोलते हैं काउंटेनेंस, है ना। अच्छा वर्ड है ये। कोई मरे कुत्ता में तो मूड खराब होगा, लेकिन एक प्यारी सी कोई लड़की देख लिया, कोई अच्छा बंदा देख लिया तो खुश हो जाएगा। लड़की ने कोई लड़का शाहिद कपूर टाइप देख लिया तो वो खुश हो जाएगी। उसने बढ़िया सा कोई नोरा फतेही जैसी लड़की शानदार देख ली तो वो खुश हो जाएगा। और पता लगा किसी ने फर्जी फर्जी इंसान देख लिया तो फिर मूड खराब हो जाएगा, वो बोलेगा इससे अच्छा फिर हम मरे कुत्ता देख लेते, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं, countenance, the expression of the face. Face पर जो एक्सप्रेशन आते हैं उसको बोलते हैं काउंटेनेंस। नेंस की स्पेलिंग क्या है, एन ए एन सी दोस्तों, एन ई एन सी भी दे सकता है एग्जामिनर स्पेलिंग में, तो इसकी स्पेलिंग एक बार लिख कर देख लो। मैं इसलिए बताता हूँ बिल्कुल फील करके ताकि आप समझो, बिल्कुल थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन अच्छे से पढ़ेंगे दोस्तों अपन। C O U N T E N A N C countenance, nance, countenance पढ़ लो इसको, काउंटेनांस, ठीक है, काउंटेनांस। जैसे कमांडेंट कैसे लिखते कमांडेंट, तो कमांडेंट ऐसा लगता है कि डी ई एन टी आता है, लेकिन कमांडेंट की स्पेलिंग है C O double M A N D A N T, तो ए आता है यहाँ, ना कि ई, ए आता है, इसलिए कमांडेंट ऐसे पढ़ लो एक तरीके से याद रखने के लिए। आप अगर आपको लगता है कि स्पेलिंग में हमको समझ में नहीं आता तो मैंने चार पांच पार्ट बना दिए ईमानदारी से, डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाके ज़रूर देखिएगा टाइम निकाल के, टू की स्पीड में आपको बहुत हेल्प मिलेगी, Gourav Tilthiya का वादा है, because I really want to help you दोस्तों, क्योंकि I have gone through lot of tough times, तो मैं नहीं चाहता कि आप उस चीज़ को फेस करें, है ना। मैंने कर लिया अपने लेवल पर जितना करना था, अब आपकी हेल्प करके रहूँगा मैं, ठीक है। 159 बोलते हैं कपलेट। कपलेट मतलब क्या होते हैं दोस्तों, जो बचपन में आपने गाना वाना सुनते हैं ना, two successive rhyming lines of words, जो मतलब वो क्या बोलते हैं, गाना वाना बोलते हैं ना, जैसे दोहा होते थे दो लाइन के, है ना, तो उसी को बोलते हैं कपलेट। अच्छा वर्ड है ये कपलेट। क्या बोलते हैं, जो बोलते हैं ना, जैसे किसी कबीर का दोहा दो लाइन का, इस तरीके से मेरे को आ नहीं रहा कहीं का बोलने के लिए, वरना मैं बोल के बता देता आपको। तो कपलेट उसी को बोलते हैं, आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। 160 को बोलते हैं दोस्तों क्रैम्प। क्रैम्प मतलब होता है दोस्तों हैम्पर और रिस्ट्रेंट पेनफुल। मान लो क्रैम्प मतलब यह है कि आप दौड़ रहे हो, दौड़ते दौड़ते आपके पैर में एक मरोड़ टाइप की बोलते हैं ना, क्रैम्प हो गया, मतलब मोच खा गई, नस चढ़ गई, कुछ हो गया, तो बहुत पेनफुल स्टेट आ जाती है ना, उसी को बोलते हैं क्रैम्प। और आप कैसे बताऊं आपको, कभी कभी आप सोते सोते आपका पैर अजीब सा मतलब वो दर्द करने लगेगा, अजीब सा मतलब हो जाएगा, नस चढ़ जाएगी, होता है ना कई बार अपन पैर फैला के बैठे रहता है और अपनी एकदम से नस चढ़ जाती है पैर की, तो उसी कंडीशन को क्रैम्प बोलते हैं। आप समझ गए होंगे मैं किस कंडीशन की बात कर रहा हूँ। लाइफ में एक ना एक बार ज़रूर किसी का पैर में कुछ ऐसी मरोड़ टाइप की आती है, बिल्कुल अजीब सा लगता है, बहुत गंदा लगता है, है ना, उसी को बोलते हैं क्रैम्प। ओके, 161 को क्या बोलते हैं दोस्तों, क्रेडेंशियल। क्रेडेंशियल मतलब क्या होता है दोस्तों, qualities, documents providing ability and experience. मान लो कोई अपनी कंपनी में जॉब के लिए जाता है तो बताता भैया मैंने ये किया, मैंने इस इंजीनियरिंग कॉलेज से किया है, मेरे ये परसेंटेज हैं, तो उसी सबको बोलते हैं दोस्तों क्रेडेंशियल। कोई बोलेगा भैया शो मी योर क्रेडेंशियल, कि भैया आपके क्रेडेंशियल क्या है, आप इस कंपनी में जॉब करते हो तो आपने कौन से कॉलेज से डिग्री करी है, आपका परसेंटेज कितने थे, आपने ये वाला एग्जाम कौन सा क्रैक किया था, या कौन सा वो कौन से कैंपस से सेलेक्ट हुए थे, इस तरीके से उसको बोलते हैं क्रेडेंशियल। ओके, अच्छा वर्ड है ये, है ना, ये अपने ट्वेल्थ टेंथ की मार्कशीट लगती है ना, उसको क्रेडेंशियल बोलते हैं। 162 को बोलते हैं क्रूक्ड। क्रूक्ड मतलब होता है dishonest, not forming a straight line. Crooked मतलब होता है एक मतलब एक इंसान के टर्म में भी इसको यूज़ करते हैं कि डिसऑनेस्ट पर्सन को बोलते हैं क्रूक्ड, है ना। एक आपने मूवी देखी इमरान हाशमी की, क्रूक नाम की मूवी आई थी, वो खतरनाक सा गाना था उसमें, खतरनाक से डांस किया उसने, तो क्रूक नाम की मूवी आई थी, वहीं से मेरे को याद है कि इमरान हाशमी को तो लोग बिल्कुल डिसऑनेस्ट समझते हैं ना मूवी के हिसाब से, तो बस वहीं से मैंने लिंक किया था कि क्रूक्ड मतलब होता है डिसऑनेस्ट, और not forming a straight line का मतलब यह होता है कि मतलब टेढ़ा मेढ़ा, बिल्कुल मतलब थोड़ा चालाक टाइप का, सीधा साधा नहीं, बिल्कुल थोड़ा चालाक खतरनाक सा, मतलब जो लोगों को घुमा दे, लोगों को बेवकूफ़ बना दे, उसको बोलते हैं क्रूड। तो आप क्या बोलोगे, he is such a crude पर क्रूक्ड पर्सन, है ना, ऐसा बोल सकते हो आप।
और क्या दोस्तों 163 देखिए, कल्मिनेट। कल्मिनेट मतलब क्या होता है? To reach a point and then finish. Culminate मतलब होता है भैया एक आखिरी पॉइंट पर पहुंचना और वहाँ ख़त्म हो जाना। मान लो भैया आपके घर के पास बढ़िया मंदिर में हनुमान जी की बर्थडे था कल परसों, तो वहाँ मिल रहा था प्रसाद खूब सारे, तो प्रसाद बटते बटते आपको पता चला आप दौड़ लगाते गए, वो भैया बिल्कुल चड्डा मड्डा पहन के और मैं जाऊँगा प्रसाद लूँगा। जैसे ही पहुँचे उनकी थाली में प्रसाद खत्म, आप सूखे के सूखे लौट के आ गए, अरे यार कुछ नहीं मिला यार, बिल्कुल झंडू बाम की तरह। तो आपको जो दिमाग खराब होगा ना भैया, अरे यार अब तो कुछ मिला ही नहीं, तो वो उनके थाली में पूरा प्रसाद खत्म हो गया है। मंदिर वाले बोल रहे भैया तुम थोड़ा जल्दी आ जाते मिल जाता, अब ऐसे के सूखे के सूखे घूमते रहो कोई मतलब नहीं। तो उसी को बोलते हैं culminate, to reach a point and then finish, बिल्कुल एंड पॉइंट में गए और वहाँ फिनिश हो गया। ओके, अच्छा वर्ड है, बिल्कुल ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ऐसे वर्ड दोस्तों एग्जाम में आते हैं। ओके चलो दोस्तों आगे वाला देखते हैं। 164 है कल्प्रिट, है ना। कल्प्रिट मतलब होता है someone who has done something wrong, मतलब कोई ऐसा बंदा जिसने कुछ गलत किया होगा। तो आप बोलते हो ना, मान लो घर में कहीं चोरी हो गई या घर में मान लो किसी ने दूध पी लिया अपने भाई बहन ने, तो आप क्या बोलोगे भाई ये ये कल्प्रिट, यही है वो खतरनाक खिलाड़ी, इसी ने वो मतलब जो गलती करी है, इसी ने गड़बड़ किया है, तो बोलते हैं ना यही है वो कल्प्रिट। समझ में आया? इसी को बोलते हैं कल्प्रिट वर्ड, जिसने कोई गलती करी हो। ठीक है, जैसे चोर मोर है, चोरी करते तो बोलते कौन है भैया, यही वो तीन कल्प्रिट हैं, एक दो और तीन, ये तीन कल्प्रिट, यही बंदे, इन्होंने चोरी करी। तो ऐसे लिंक करिएगा। ओके, 165 को बोलते हैं दोस्तों डैब हैंड, बहुत प्यारा वर्ड है, एन एक्सपर्ट इन समथिंग, किसी चीज़ में कोई मतलब बहुत एक्सपर्ट होता है ना तो उसको बोलते हैं डैब हैंड, है ना। जैसे हम क्या होता है ये वीडियो बनाने में अब हम अब एक्सपर्ट बन गए हैं ऐसे वाले कि कैसे इनको वीडियो बनाना है, कैसे प्रेजेंट करना है, कैसे तैयारी करनी है, तो ये मतलब एक्सपर्ट बन चुके हैं इस चीज़ में, मतलब फिलहाल तो ऐसा बोल सकते हैं। या किसी का कोई सब्जेक्ट में मास्टरी हो गई इंग्लिश में तो उसको बोलते हैं कि भैया डैब हैंड, ऐसे बोल सकते हैं। ठीक है, कोई सब्जेक्ट है, कोई चीज़ है, सब्जेक्ट के अलावा कोई मतलब कोई स्किल है, कंप्यूटर की स्किल है, टाइपिंग स्किल है, तो आप बोलोगे डैब हैंड, मतलब एक्सपर्ट बन चुका है। समझ में आया? अच्छा वर्ड है ये भी। 166 को बोलते हैं डेबल। डेबल मतलब क्या होता है दोस्तों? Work in a non serious way, ऐसा बंदा जो बिल्कुल बिल्कुल ईमानदारी से काम नहीं करता है, है ना, तो उसको बोलते हैं जो नॉन सीरियस होकर अपना काम करता है उसको बोलते हैं डेबल। डेबल मतलब ऐसा है कि उसका टारगेट ये था लेकिन कभी वो ये कर रहा है, कभी ये कर रहा है, कभी टाइम पास कर रहा है, कभी ईमानदारी से काम नहीं कर रहा है, उसका दिमाग यहाँ वहाँ जा रहा है, मतलब वो अपने काम को इफिशियंसी से नहीं करता, उसको बोलते हैं डेबल। तो आप किसी अपने दोस्त से बोल सकते हो भैया don't dabble if you really want to succeed, if you really want to crack the exam then don't dabble. Dabble मतलब नॉन सीरियस वे में काम मत करो, ईमानदारी से फुली फोकस्ड होकर काम करो। ठीक है, तो डेबल मतलब समझ में आया, जो कि मतलब नॉन सीरियस वे में काम करता है। ये वर्ड को ध्यान रखिएगा दोस्तों, एक बार में कभी याद नहीं होंगे। मैं बताना चाहता हूँ आपको कि रिपीटेशन करके चैंपियन बनते हैं लोग, तो अगर आपको भी चैंपियन बनना है इस चीज़ में, मतलब मास्टरी करनी है, थोड़ा याद रखना है, रिपीटेशन के पावर को भूल मत जाना भाई, बार बार करना। मैं बोल रहा हूँ आपने पचास वीडियो देखे होंगे, मान लो मेरे ही देखे हैं, इस, इस चैनल के देखे हैं, अगर आपने इनका रिवीजन नहीं किया ना दोस्तों तो सारी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। तो मैं कह रहा हूँ कि पचास वीडियो की जगह अगर मैं सौ अपलोड कर देता हूँ, लेकिन आपने पचास देखे तो पचास सौ को नहीं देखे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पचास जो देखे उनका रिवीजन जरूर कर लेना टू की स्पीड में, तब आपकी ग्रोथ होगी दोस्तों। क्योंकि दिमाग में कहाँ ले जाओगे, दिमाग में रिटेन करने के लिए भी तो होना चाहिए ना मेरे दोस्तों। तो इसलिए रिवीजन का पावर मत अंडर एस्टिमेट करिएगा, बहुत ईमानदारी से बता रहा हूँ मैं, मैंने एक्सपीरियंस किया, इसलिए रिपीटेशन को मत भूलना आप। डबल समझ में आया? डेफ्ट, डेफ्ट मतलब क्या होता है, उसको डाफ्ट भी बोलते हैं। जो बंदा सिली और स्टूपिड, स्टूपिड होता है ना, बिल्कुल मूर्ख टाइप का, उसको बोलते हैं डाफ्ट।
समझ में आया? मान लो अब अभी पढ़ाई कर रहे हो, बहुत सिंसेरिटी है, पता लगा थोड़ी देर जब आप ब्रेक लोगे तो पंजाबी गाना लगा कर अगर बैठ गए तो आप एक डाफ्ट बन बन जाओगे, स्टूपिड बन जाओगे। क्यों? क्योंकि आपको लग रहा है हम मनोरंजन कर रहे हैं, लेकिन आपका माइंड डाइवर्ट हो जाएगा, आपकी इफिशियंसी कम हो जाएगी। फिर दूसरी बार जो घंटे में बैठे हुए आने वाले समय में तो आपका मन नहीं करेगा, फिर आपको पंजाबी पंजाबी वाली शानदार सी वो लड़की दिखेगी और वो गाड़ियाँ दिखेंगी, गाड़ी घोड़ा दिखेंगे, वही दिमाग में चलेगा। तो भैया अगर स्टूपिड नहीं बनना है तो इसके बाद ब्रेक लेना है तो कुछ मोटिवेशन देखना, कुछ सेल्फ डेवलपमेंट पे देखना, कुछ बुक पढ़ लेना अपनी, या किसी किसी अच्छे इंसान को सुन लेना जिससे पॉजिटिविटी मिलती है। विराट कोहली, रोनाल्डो, इनके बारे में देख लेना, तब जाके ग्रोथ होगी आपकी। फर्जी अगर नोरा फतेही और दिलबर दिलबर गाना में फंस गया ना तो कचरा हो जाएगा ज़िंदगी का भाई मेरे, है ना। मतलब मैं अब अपने लेवल बता दे रहा हूँ कि भैया मैंने एक भी अपने पिछले दो तीन साल में एक एक दो मतलब गलती से कहीं देख लिया होगा, वरना मैं पंजाबी गाना और दुनिया भर गाना देखता ही नहीं हूँ, तुरंत स्किप कर देता हूँ, क्योंकि माइंड में कचरा नहीं जाना चाहिए। और कचरा मतलब पंजाबी गाना क्या, दुनिया की कहीं की भी चीज़, दुनिया की फालतू वेब सीरीज़ वेब सीरीज़ जो चल रही ना, एक ही मत देख के ना। मैंने पिछले तीन साल में मात्र दो से तीन पिक्चर देखी हैं। एक अभी कौन सी देखी थी, आ, कौन सी देखी थी दो हज़ार अठारह में स्त्री देखी थी, और अभी याद नहीं आ रहा कौन सी देखी थी, हाँ के जी एफ देखी थी अभी दो हज़ार इक्कीस में फरवरी में मैंने के जी एफ दो हज़ार अठारह की मूवी मैंने दो हज़ार इक्कीस में देखी थी। तो इतना कम आपको मतलब अपने दिमाग में बिल्कुल क्लियर रखना पड़ेगा कि मुझको बस सिर्फ अपने गोल पे काम करना है। अब जो मुझे गोल पे कंट्रीब्यूट करता है उस पर एनर्जी लगाऊंगा, फालतू चीज़ें नहीं देखूंगा, तब आपकी ग्रोथ होगी भाई। ऐसे नहीं होती कि खेलते कूदते बिल्कुल ग्रोथ हो गई है। जितने भी चैंपियन दोस्तों वो आइसोलेशन में रहते हैं, अकेले रहते हैं, सॉलिट्यूड में रहते हैं और बहुत मेहनत करते हैं। अगर आपको भी उनके तरह बनना है तो आपको बहुत कीमत चुकानी पड़ेगी, जो कि मैं हमेशा बताता हूँ, ठीक है। डाफ्ट मतलब क्या होता है, सिली और स्टूपिड। अब तो बिल्कुल याद रहेगा आपको, इतनी कहानी सुना दी मैंने, इंपॉर्टेंट वाली बात थी इसलिए बताया। डेंटी मतलब होता है स्मॉल एंड ग्रेसफुल, मतलब जो बहुत स्मॉल और बहुत ग्रेसफुल होता है उसको बोलते हैं डेंटी। मान लो आप कहीं अपने दुकान में गए कहीं गिफ्ट लेने के लिए अपने दोस्त के लिए, तो छोटे छोटे कुछ प्यारे प्यारे खिलौने रखे रहते हैं ना, तो उसको बोल सकते हैं आप dainty, small and graceful graceful, okay. और क्या है दोस्तों, 169 को बोलेंगे डेली। डेली मतलब क्या होता है, प्रोक्रेस्टिनेट करना, टू वेस्ट टाइम और डू समथिंग स्लोली। मतलब ये होता है, मैंने एक ट्रिक बनाई थी कि एक भैया डॉली नाम की लड़की है, और मतलब हम छोटे थे तो एक हमारे घर के बाजू में एक डॉली नाम की लड़की रहती थी, वो बहुत ज़्यादा स्लो थी, वो बहुत ज़्यादा प्रोक्रेस्टिनेट करती थी, तो बस मुझको वहीं से मैंने लिंक कर लिया, मुझको याद हो गया। डॉली को तो नहीं पता कि मेरे नाम पे एग्जाम्पल भी बन गया, लेकिन भाई याद करने का तरीका है ये। तो डॉली मतलब डेली मतलब डॉली, डॉली क्या करती है, प्रोक्रेस्टिनेट करती है, बहुत स्लोली काम करती है, लड़की है ये, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। 170 को बोलते हैं डेमसल। अरे बहुत प्यारा वर्ड है ये, बताऊंगा कैसे प्यारा है ये। डेमसल मतलब होता है अ यंग अनमैरिड गर्ल को बोलते हैं डेमसल, है ना। ये वर्ड पता किसने यूज़ किया था, ये रणवीर सिंह की मूवी थी कौन सी, लेडीज़ वर्सेस रिकी बहल, उसमें एक लड़की थी, उसने मतलब यूज़ किया था कि भैया रणवीर सिंह ने अनुष्का शर्मा की इसलिए हेल्प करी थी क्योंकि रणवीर सिंह को लगा होगा कि she is damsel in distress. उसने ये लाइन बोली ना तो मुझको बड़ी खुशी हुई, क्योंकि मैंने ये सब चीज़ें पढ़ा हुआ है, मुझको पता है कि यार डेमसल मतलब क्या होता है, तो मुझको लगा कि नहीं भाई अपने को नॉलेज है, अपन एक अच्छे इंसान है, मतलब मतलब पढ़े लिखे लोग हैं, ऐसे फर्जी इंसान नहीं है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ डेमसल मतलब होता है अ यंग अनमेरिड गर्ल। तो बड़ी बड़ी मूवी में भी ऐसे ऐसे ईडियम्स यूज़ करते हैं वो, है ना, इसलिए वो अच्छा कमाते हैं, अच्छा पैसा कमाते हैं, क्योंकि उनको नॉलेज है भाई, ऐसे फर्जी इंसान नहीं है वो। फर्जी लोगों को कभी कुछ नहीं होता भाई, अपने आप को इम्प्रूव करो। डैंक, डेंक मतलब होता है डैम्प और वेट, मतलब उसका गीला करना, किसी को गीला। तो मैंने डेंक को बना लिया डंका, जैसे बोलते हैं ना चाय का डंका, कि भैया चाय का डंका बन गई कि नहीं तुम्हारी चाय, तो तुमने डंका भर के किसी के ऊपर पानी फेंक दिया तो भैया वो गीला होगा, क्या वो भैया मेरे तो ठंड के मौसम में और तुमने पानी क्यों फेंक दिया, तो आपने क्या किया, डंका भर के उसके ऊपर पानी फेंक दिया तो वो गीला हो गया। बस मैंने ऐसे ट्रिक बनाई थी क्योंकि मुझको याद नहीं हो रहा था, तो मुझको नहीं हो रहा तो आपको भी शायद ना हो, तो आपकी हेल्प करने के लिए मैंने बता दिया। आई होप आपको पसंद आई होगी। 172 को बोलते हैं डैपर। डैपर, अरे ये भी बहुत प्यारा वर्ड है, ये बताऊंगा कैसे प्यारा है, ये भी बताऊंगा। मैं फील करता हूं दोस्तों वर्ड, इसलिए मुझको बहुत सारे वर्ड याद रहते हैं। जिस दिन आप फील करना सीख गए ना तो आप भी चैंपियन के रास्ते पर आ जाएंगे। डैपर मतलब होता है नीट एंड टाइडी। दोस्तों एक दिन मैं कपिल शर्मा का शो देख रहा था, कहीं का अवार्ड शो था, तो कपिल शर्मा सोनम कपूर से बात कर रहा था, तो सोनम कपूर ने कपिल शर्मा से बोला था Kapil you are looking dapper, है ना। तो कपिल ने कहा अच्छा थैंक यू, लेकिन होता क्या है वो, तो डैपर का मतलब होता है नीट एंड टाइडी, बिल्कुल क्लीन, है ना। तो डैपर सोनम कपूर ने यूज़ किया था, तो अब समझ जाओ सोनम कपूर अगर अच्छा पैसा कमाती है तो उसको ऐसे वर्ड आते हैं, ऐसा नहीं कि उन्होंने बोला कुछ पता ही नहीं चल रहा है ना। समझ में आया, उनको पता है, नॉलेज है उनको, that's why they are earning बिल्कुल खतरनाक मनी। और क्या है, 173 बोलते हैं डेपल्ट। डेपल्ट मतलब होता है स्पॉटेड, इसको हिंदी में बोलते हैं चितकबरा, बोलते हैं ना चितकबरा, जैसे घोड़ा है गधा है उसके ऊपर ऐसे दाग बने हैं, जेबरा मेबरा बना है तो बोलते हैं ये मतलब आधा काला आधा गोरा दुनिया की चीज़ें होती गधे मधे में, उसको बोलते हैं डेपल्ड, स्पॉटेड, जिसमें स्पॉट बने हो, मतलब बिल्कुल क्लीन ना हो, कहीं सफ़ेद कहीं काला, उसको बोलते हैं स्पॉटेड। अच्छा वर्ड ये भी डैपर याद रखिएगा, बहुत प्यारा है। अब आप कहीं किसी लड़की से मिलो या किसी लड़के से, अगर कोई लड़की मिल रही है किसी लड़के से बोलना कि you are looking very dapper, उसको पता होगा, ठीक नहीं बोलेगा अरे तुमने क्या बोल दिया, और लड़का बड़ा है तो उससे बोल देना you are looking very beautiful and dapper, इतना बोल देना, लड़की खुश, बिल्कुल फाइनल हो जाएगा बिल्कुल तुम्हारा फिर, ठीक है। डेपल्ड हो गया। डॉब 174 को बोलते हैं डॉब। डॉब मतलब होता है स्मीयर। ये बता अजीब सा वर्ड है, इसको एक बार पढ़ लो, इसको बोलते हैं लेपना। लेपना जैसे ले, लेप लगाना बोलते हैं ना, जैसे लेप लगाते हैं, है ना, जो क्या होता है गांव में लोग क्या करते हैं, गोबर, गोबर को यूज़ करते हैं और ये फ्लोर पे ऐसे गोबर को पूरा ऐसे लेप लगा देते हैं ताकि मक्खी वक्खी ना आए इस तरीके से, क्योंकि वहाँ तो कोई ना वो होता नहीं है उनका फिनाइल मिनाइल सैनिटाइजर, तो वो क्या करते हैं गोबर वोबर को पोते देते हैं ऐसे कंडे वंडे बनाते हैं, तो उसको बोलते हैं लेपना। अजीब सा वर्ड है लेकिन याद रख लो भैया, था मैंने एक ही वर्ड को स्किप नहीं किया, पूरा का पूरा बुक सब प्रॉपर टाइप की आपकी हेल्प करने के लिए बहुत मेहनत से कलर वलर चेंज करके ताकि आपको प्रॉपर समझ में आए, तो अच्छे से पढ़ना भाई, है ना, because your time is very precious, once an hour is gone it will never come back. इसलिए बोलता हूँ क्योंकि 50 लाख खर्च कर दो, 50,000 करोड़ कम कर दो या 50 लाख करोड़ कर दो, खर्च कर दो, कभी लौट कर नहीं आएगा आज का दिन। तो पूरी ताकत के साथ पूरा यूज़ करना है, क्योंकि Ronaldo, Lionel Messi, Virat Kohli, Novak जोकोविच, रोजर फेडरर और जितने भी बड़े बड़े लेजेंड के मैं नाम दे दूँ, वो सब लोग अपने टाइम को यूज़ करते हैं, तो आप भी करना because you are a champion guys, मैं तो ये मानकर चलता हूँ। डोंट मतलब क्या होता है, डराना होता है। डोंट मतलब बोलते हैं ना भैया बहुत हॉन्टेड जगह है, तो इसी को डोंट भी बोल सकते हैं, इंटिमिडेट करना, डराना, मतलब फ्राइटन करना। तो आप समझ गए होंगे क्योंकि कोई किसी को अगर डोंट करता है मतलब डराता है। डब्ल्यू डब्ल्यू ई में होता ना कोई मतलब बेचारा नॉर्मल सा हाइट का, तो एक इतना बड़ा डब्ल्यू डब्ल्यू ई का कोई बंदा आएगा वो उसको डराएगा, तो वो डोंट करेगा, उसको इंटिमिडेट करेगा, फ्राइटन करेगा। मान लो और क्या है कि आप कहीं के भूत बंगले में चले गए तो आपका दोस्त आपको क्या कर रहा है, डोंट कर रहा है, वो आपको इंटिमिडेट कर रहा है, आपको डरा रहा है, आप बिल्कुल फ्राइटन स्टेट में हो, है ना। तो आप बोलोगे भैया डोंट इंटिमिडेट मी, मुझको मत डराओ भाई। तो अच्छा वर्ड है, इसको ध्यान रखिएगा, ज़रूर यूज़ करते हैं लोग।
है ना, बहुत प्यारा वर्ड है ये। और क्या है दोस्तों, 176 बोलते हैं डॉन्टलेस, इसको बोलते हैं दोस्तों, वो था डोंट, लेकिन ये था डॉन्टलेस मतलब फियरफुल, मतलब फियरलेस, फियरलेस, बोल्ड, बोल्ड बोलते हैं मतलब जो बिल्कुल डरते ही नहीं किसी के बाप से, ऐसे कहते हैं भूत आए या परी चाहे छोड़े ले जा, मैं निपटा दूंगा, फोड़ डालूंगा मार मार के, उसको बोलते हैं बोल्ड। कुछ लोग होते हैं ना आपके दोस्त लोगों में, मतलब वो किसी से डरते ही नहीं, अरे कहीं का भूत हो या कुछ भी हो हम तो निपटा देंगे, नहीं डरते हम, तो उसको बोलते हैं डोंट, डॉन्टलेस। बहुत प्यारा वर्ड है ये, अच्छा वर्ड है, ध्यान रखिएगा, है ना। और क्या है दोस्तों, ये है दर्थ। दर्थ मतलब क्या होता है दोस्तों, किसी चीज़ की कमी होती है ना तो उसको बोलते हैं दर्थ, है ना। तो ये लैक ऑफ बिल्कुल सिंपल वर्ड है कि आप जैसे कुछ टर्म लिख रहा हो कि भैया there is a dearth of water in the planet, क्योंकि अपना आप अगर यकीन, यकीन नहीं मानोगे 0.03% अपनी दुनिया का फ्रेश वाटर अपन पीते हैं दोस्तों, बाकी का पूरा, पूरा 71% तो पूरा सब वाटर उसी से भरा हुआ है, और उसका बाकी जो नहीं, हाँ हाँ ठीक है, 71% ये भरा हुआ है, और बाकी मैंने कुछ कैलकुलेशन में कोई याद नहीं आ रहा, लेकिन मैंने पढ़ा था कल परसों कि 0.03 बस सिर्फ फ्रेश वाटर होता है जो कि अपन पीते हैं, बाकी सारा पानी कहीं ग्लेशियर का होता है, कहीं नदियों का होता है, कहीं माउंटेन्स का होता है, लेकिन बिल्कुल फ्रेश पानी 0.03 होता है। तो अभी अपने यहाँ पानी की कमी है, ऐसा कह सकते हैं अपने प्लेनेट में, ठीक है भाई। और क्या है, डिबॉच, 178 को बोलते हैं डिबॉच। डिबॉच मतलब होता है, बहुत शानदार वर्ड है ये, one who is given to sex alcohol. ऐसा बंदा भैया जो बिल्कुल इस, इस चक्कर में फंसा हो, इस बवंडर में फंसा हो, इसके अलावा उसको कुछ दिखता ही नहीं हो, दिन रात मोबाइल में यही चल रहा है और कुछ नहीं चल रहा है, तो उसको बोलते हैं डिबॉच। जो खूब दारू शराब पीता है और इन सब चीज़ों में बिलीव करता है उसको बोलते हैं डिबॉच। अब अगर कहीं आपका कोई दोस्त मोस्त या कोई फर्जी सा इंसान दिख जाए, उसका मुंह देख के पता चल जाएगा कि भैया ये पर्सन पक्का डिबॉच होगा, तो आप बोलोगे I know you are a debauch. वो कहेगा ओ भैया क्या बोल दिया आपने, हमको समझ में नहीं आया। अरे समझ में कैसे आ गया दादा, हमने तो पढ़ा है, तुमने थोड़ी पढ़ा है। डिबॉच मतलब होता है a person who is given to sex alcohol, मतलब उसको दारू के अलावा और इन सब के अलावा कुछ चाहिए नहीं। मैं अभी चिल्ला नहीं रहा हूँ क्योंकि अभी मान लो चिल्ला दूंगा तो हो हल्ला मच जाएगा मार्केट में बाजू में, पता नहीं क्या बोल दिया गौरव ने, ठीक है। तो डिबॉच मतलब समझ में आया, ये वर्ड तो बिल्कुल ध्यान रखना और किसी की, किसी अपने दोस्त के लिए ज़रूर यूज़ करना। अभी रात में व्हाट्सएप पर बात करोगे ना, बोलना I know you are a debauch, वो कहेगा ओ भैया क्या बोल दिया, फिर वो चुपचाप सर्च मारेगा, फिर वो मीनिंग है ना डिक्शनरी में, तब पता चलेगा उसको क्या बोल दिया तुमने। 179 को बोलते हैं डेबिलिटेट, मतलब होता है किसी को कमज़ोर करना, वीकन करना। बहुत ही अच्छा वर्ड है ये भी, डेबिलिटेट करना होता है किसी को कमज़ोर करना। जैसे अभी क्या कोविड नाइन्टीन में क्या हो रहा है, वायरस का असर होने की वजह से इंसान डेबिलिटेट हो रहा है, वीक हो रहा है, ठीक है, ऐसे याद कर सकते हैं, बहुत अच्छा वर्ड है ये। 180 को बोलते हैं डेबोनियर। डेबोनियर ये मुझको याद नहीं हो रहा था, लेकिन बहुत प्यारा वर्ड है ये भी, इसको बोलते हैं दोस्तों फ्रेंडली। आप सोच रहे होंगे यार गौरव भाई को सारे वर्ड प्यारे लग रहे हैं दोस्तों, because I feel those word, feel करोगे ना, क्योंकि मैं ऐसा सोचता हूँ कि कल के दिन मैं रणवीर सिंह के सामने बैठ गया, कल के दिन मैं विराट कोहली के सामने बैठ गया, कल के दिन मैं अनुष्का शर्मा के सामने बैठ गया, कल के दिन मैं, आ, अब बच्चन साहब के सामने बैठ गया, तो कल के दिन शाहरुख खान के सामने बैठ गया ना, तो मैं भी ऐसे ऐसे वर्ड यूज़ करूंगा कि वो थर्रा जाएगा रणवीर सिंह भी कि Gourav Tilthiya से टकरा गया मैं आज।
तो मतलब समझ रहे हो, इसलिए मैं अपने आप को तैयार करता हूँ कि और फील करता हूँ कि मैं भी ऐसी इंग्लिश सीखूंगा और देखना फोड़ फोड़ डालेंगे अपन, किसी रणवीर सिंह से कम नहीं है, किसी विराट कोहली से अपन कम नहीं है। तो आपने आपका ये बिलीफ होना चाहिए। तो डेबोनियर मतलब होता है फ्रेंडली, तो ऐसे ऐसे वर्ड आप यूज़ करना तब मज़ा आएगा, है ना। डेबोनियर मतलब होता है फ्रेंडली। मैंने ऐसे याद करा था दोस्तों, मुझको याद नहीं हो रहा था। आपने बॉलीवुड की दुनिया में डब्बू रत्नानी का नाम सुना, डब्बू, है ना, डब्बू। तो मैंने ऐसे बस वहीं से लिंक कर लिया कि डब्बू रत्नानी से सब लोग फ्रेंडली माहौल में रहते हैं, क्योंकि वो बढ़िया बढ़िया फोटो शूट करता है तो सब उसके मतलब तलुए चाटते हैं, सब उससे फ्रेंडली माहौल बना के अच्छे से प्यार से बात करते हैं। तो मुझको जब से याद है कि डेबोनियर मतलब फ्रेंडली, ठीक है, आप याद कर लेना। और इसलिए याद करना दोस्तों क्योंकि आप किसी विराट कोहली से कम नहीं हो, बस मैं यह कहूँगा। अगर आप खुद पे बिलीव नहीं करोगे ना तो पूरी दुनिया में कोई आपसे बिलीव नहीं करेगा। First of all you have to believe in yourself that you are a champion, you are a star, है ना। चलो 181 को बोलते हैं debunk, something performed for the first time. Debunk मतलब होता है, जैसे मैंने इस ट्रिक ये बनाई थी कि डीबंक के अंदर आ रहा बंक, तो पहली बार कई बार मतलब बच्चे लोग बंक मारते हैं, तो something performed for the first time. पहली बार ज़िंदगी में कुछ बच्चे अपन जब कॉलेज में जाते हैं तब जाकर अपन बंक मारना सीखते हैं, स्कूल में बंक मारते हैं, तो वो फर्स्ट टाइम अपना रहता है कि अपन पहली बार बंक मार रहे हैं। स्कूल में तो मैंने कभी बंक नहीं मारा, लेकिन मैंने कॉलेज में ज़रूर बंक मारा है, ठीक है। तो something perform for the first time बिल्कुल याद रहेगा आपको, है ना। 182 को बोलते हैं डिसेंसी। डिसेंसी, जब भैया आप कहीं की शादी वादी में जाते हो तो मम्मी पापा क्या बोलते हैं, अच्छे से सभ्यता से व्यवहार करना। तो अब पापा जी सभ्यता इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि पापा को डिसेंसी बोलना शायद ना आता हो, लेकिन इसका मतलब डिसेंसी होता है कि भैया डिसेंसी में बिहेव करना, गुड एंड मोरल बिहेवियर, अच्छे से बात करना, हाँ बुआ जी, हाँ चाचा जी, हाँ मम्मी जी, हाँ पैरे पड़ना और दुनिया भर की चीज़ पाँव वाँव पढ़ लेना, उनका आशीर्वाद ले लेना, मतलब बिल्कुल डिसेंट रहना। उनको, उनको मतलब ऐसा लगना चाहिए कि भैया इससे ज़्यादा शरीफ आदमी पूरे हिंदुस्तान पैदा नहीं हुआ, बल्कि उनको पता नहीं है कि आप पीछे हम कितना नंगा नाच मचा देते हैं, है ना। तो उसको डिसेंसी मेंटेन करना उसको बोलते हैं। जब आप पहली बार किसी लड़की से मिलते हो तो कितने डिसेंसी बात करते हो, हाय कैसा है, क्या नाम तुम्हारा, तुम्हें क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, कॉफ़ी पियोगी, कोल्ड कॉफ़ी पियोगी, दुनिया भर की डिसेंसी दिखाते हो। बाद में जब वो गर्लफ्रेंड बन जाती है तो उसके बाद तुम अपना असली रंग दिखाना चाहते करते हो हम कितने कमीने आदमी थे, है ना। तो उसको बोलते हैं, इस वर्ड को याद रखने के लिए डिसेंसी। तो आपको डिसेंसी हमेशा मेंटेन करना है दोस्तों, क्योंकि डिसेंट लोगों को हर कोई पसंद करता है। मतलब एक पल के लिए हो सकता है कि तुमको टाइम लगे मतलब लोग तुम्हें पसंद करने में, लेकिन एक जेन्युइन बंदा आपको जरूर पहचान लेगा कि आप डिसेंट बंदे हो, है ना। So be a decent person like Gourav Tilthiya, ठीक है। 183 को बोलते हैं डेसीमेट। डेसीमेट मतलब होता है किल करना, डिस्ट्रॉय करना। डेसीमेट नाम ही लग रहा है, है ना। मैंने मतलब अजीब सा कैसा, मेरे को याद नहीं हो रहा था मैंने कैसे बंद किया, मैंने डेसीमेट को बना लिया देश के मेट, मतलब देश के मेट मतलब अजीब सा कि अपने जैसे देश के मैन जो होते हैं मेट, देश के मेट को कोई मार रहा है, किल कर रहा है, तो इस तरीके से मैंने डेसी के अंदर देश निकाल लिया और अपने देश पर कोई वार करता है ना, अटैक करता है और किल कर देता है, तो वहाँ से मैंने लिंक किया था, तो मुझको ऐसे याद रहा क्योंकि मैं भूल रहा था दोस्तों, और मैं ट्रिक बना लेता हूँ तुरंत, कुछ भी भूलता हूँ ट्रिक बना लेता हूँ। तो डेसीमेट मतलब होता है किल करना, डिस्ट्रॉय करना, इसको आपको याद करना पड़ेगा, कोई तरीका नहीं, repetition is the key, there is the only key, बस रिपीटेशन और कुछ नहीं।
डेसिफर मतलब होता है दोस्तों डिकोड करना। डेसिफर मतलब होता है किसी चीज़ को डिकोड करना। मान लो यहाँ कोई बड़ी सी खतरनाक, जैसे पुराने ज़माने में जो लिखा है ना रूल्स वगैरह लिखे रहते हैं कहीं कहीं किताब में, और फिर आप उसको पढ़ पढ़ के, जैसे और कैसे बताऊँ मैं आपको, जो अपने कुंडली देखते हैं पंडित जी, है ना, पंडित जी को खुद का फ्यूचर का नहीं पता, दूसरे कुंडली देखते हैं, क्या कर सकते हैं, लोग भी जाते हैं। तो डेसिफर मतलब होता है पंडित जी कुंडली देखते हैं, हाँ भैया मंगल है, ग्रह है, और जिस और क्या पता क्या शनि शुक्रवार बोलते हैं, और देख दाख के वो उस चीज़ को डिकोड करते हैं, हाँ भाई तुम्हारा ग्रह ये है, पच्चीस तारीख को यहाँ बैठेगा, फिर ये होगा, फिर ऐसा होगा, दुनिया भर की तंत्र तूफान बताते हैं, तो उसको बोलते हैं डिकोड करना, ठीक है। तो वो आपको समझ में नहीं आता, लेकिन सामने वाला उस चीज़ को डिकोड कर लेता है, ठीक है। 185 को बोलते हैं भैया डेक्लिविटी। डेक्लिविटी मतलब होता है डाउनवर्ड स्लोप। भैया आप पहाड़ पे खड़े हो, वहाँ से आपका पैर फिसल गया तो लड़कते लड़कते नीचे आ गया, तो बस वो डाउनवर्ड स्लोप जो रहेगा ना, जहाँ से आप गिरते हुए आओगे, उसको बोलते हैं डेक्लिविटी। जब स्विमिंग पूल में नहाओगे बढ़िया से शानदार शानदार लड़के लड़कियों के बीच, वहाँ जो फिसल के नीचे आओगे ना, तो उसको बोलते हैं डेक्लिविटी, डाउनवर्ड स्लोप। ओके, ठीक है, बहुत शानदार वर्ड ये। 186 डिफेस। डिफेस मतलब होता है डिसफिगर करना, मतलब किसी का मतलब शक्ल बिगाड़ देना एक तरीके से। डिफेस शक्ल बिगाड़ देना मतलब कोई सिर्फ इंसान या लड़की की नहीं, लड़के की नहीं, कोई डब्बा डब्बी कुछ भी, और डब्बा डब्बी में आपने लात मार कर उसका टेढ़ा मुंह कर दिया डब्बे का, है ना, मतलब आपने बॉटल को पिचका दिया, है ना, वो बिस्लेरी की बॉटल कैसे पिचका देते हैं, तो आप उसको डिफेस कर रहे हो, ठीक है, डिसफिगर कर दिया उसको, बिल्कुल सीधा नहीं रहेगा वो। तो अच्छा वर्ड है, ध्यान रखिएगा। एक वर्ड होता है दोस्तों डिफेस से वर्ड आया मुझे इफेस, ये भी अच्छा वर्ड है, ये जरूर याद रखना, इफेस। इफेस मतलब होता है मिटा देना, ये डिसफिगर करना होता है, लेकिन इफेस मतलब होता है मिटा लेना। जैसे शानदार सी लड़की प्यारी सी बढ़िया तैयार होती है, पाउडर क्रीम लगा के और आंखों में काजल लगा दिए ना, तो उसका अगर काजल आप जाके ऐसे मिटा दोगे ना, तो उसको बोलते हैं इफेस। तो आपने उसके फेस से मिटा दिया, मतलब ई फेस कर दिया, फिर वो उठा के आपके धम धम पीठ में देगी तो आपको पता चल जाएगा कि भैया कितना खतरनाक मारती लड़कियां भी, तो उसको बोलते हैं ई फेस। ध्यान रखिएगा, बहुत प्यारा वर्ड है, है ना। ई फेस जब याद रहेगा, जब आप सच में किसी लड़की के ऐसे काजल मिटा के देखना और जब वो पीटेगी ना, तो उस दिन से आपको पूरा याद रहेगा ई फेस मतलब क्या होता है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं शानदार फनी तरीके से आगे। और क्या है, डिफेक्टो। हाँ ये वर्ड तो रह ही गया भाई। डिफेक्टो मतलब होता है एग्जिस्टिंग इन फैक्ट, उसको बोलते हैं, जो इसको मतलब रटना पड़ेगा आपको, कोई तरीका नहीं है। डिफेक्टो मतलब होता है एग्जिस्ट इन फैक्ट, जो चीज़ मतलब एग्जिस्ट करती है उसको बोलते हैं डिफेक्टो। ओके, जैसे अपने प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट है तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अपन को दिखते हैं, ऐसा नहीं है कि वो आत्मा बन के घूम रहा है बिल्कुल चमत्कार पिक्चर की तरह, वो थी ना शाहरुख खान की गायब हो गए हैं, ऐसा नहीं। प्रधानमंत्री की पोस्ट है तो प्रधानमंत्री भी दिख रहे हैं मार्केट में, थोड़े बहुत बढ़िया बियर्ड लग बियर्ड लुक रखा है, बढ़िया दाढ़ी वाड़ी सेट करके आते हैं और भाषण देते हैं, अरे मित्रों ये करेंगे और वो करेंगे और दंड तूफान करेंगे, और खुद जाके एसी में सो जाते हैं, बढ़िया, है ना। ये चल रहा है मार्केट में, और क्या हो रहा है। डिफीटिस्ट मतलब होता है one who accept defeat easily, ऐसा बंदा जो अपनी हार को आसानी से स्वीकार कर ले उसको बोलते हैं डिफीटिस्ट, जो कि बहुत बेकार चीज़ है। ऐसे बंदों का साथ छोड़ दो भाई, नहीं तो आप भी डिफीटिस्ट बन जाओगे। ऐसे अगर आपकी ज़िंदगी में बंदे तो इनको सबसे पहले लात मार भगाओ इनको, बिल्कुल। और अगर भग नहीं रहे तो इनसे क्या करो, इनसे पैसे मांगने चालू कर दो, भाई पाँच हज़ार रुपये की ज़रूरत है दो, तो वो एक बार मांगना, इस महीने मांगना, फिर अगले महीने मांगना, फिर अगले महीने और मांग लेना। इसके बाद ये बंदा जो आसानी से फर्जी इंसान ना, जो ऐसा भागेगा अपनी ज़िंदगी से, पता भी नहीं चलेगा उसका, ठीक है। तो ऐसे लोगों से आप दूर रहना है। तो डिफीटिस्ट मतलब होता है one who accept defeat easily.
189 को बोलते हैं डेफरेंस मतलब होता है, बहुत प्यारा वर्ड है ये, उसको बोलते हैं रेस्पेक्ट। ये अजीब से आपको लग रहा होगा डेफरेंस मतलब क्या रिस्पेक्ट होता है, लेकिन ये वर्ड है दोस्तों डेफरेंस, बिल्कुल याद रखना, D E F E R E N C, deference को बोलते हैं दोस्तों रिस्पेक्ट करना, ठीक है। अगर मान लो वही मैं फिर से बोलूँगा अमिताभ बच्चन इतने रिस्पेक्टेड हैं, आपके घर में आएंगे तो आप बहुत डेफरेंस मतलब तरीके से व्यवहार करोगे, आप उनकी रिस्पेक्ट करोगे। आपके घर में कोई भी बड़ा आएगा, आपके नाना जी, चाचा जी और आपके दादाजी, तो आप डेफरेंस करोगे, रिस्पेक्ट करोगे, उनका सम्मान करोगे, है ना। ये अच्छा वर्ड है। 190 को बोलते हैं डिफाइंड। डिफाइंड मतलब होता है डिसोबीडिएंट। डिफाइंड का मतलब यह है कि आपने किसी को बोला भैया, जैसे आपके आपके घर में मेहमान आए, मेहमान कौन, चाचा के बच्चे हैं, ठीक है, तो आपने बोला बेटा एक काम करो, यहाँ टेबल पर बैठ चुपचाप खाना खा लो, तो आपके बच्चे बोल रहे नहीं, मना कर रहे नहीं हम नहीं खाएंगे, हम तो पलंग पर बैठ खाएंगे। आप बोला बेटा पलंग बैठ के मत खाओ, वो चाय माय गिर जाएगी, वो बेड खराब हो जाएगा। बोल रहे नहीं हम तो पलंग पर बैठ खाएंगे, हम तो चाय भी गिराएंगे। तो वो क्या कर रहे हैं बच्चे, डिसोबीडिएंट कर रहे हैं, है ना। आप क्या कर सकते हैं, बच्चे चाचा का चाचा के बच्चे हैं, कुछ ज़्यादा कह नहीं सकते, लेकिन अब ठीक है, मीनिंग तो समझ जाओ कि डिफाइंड मतलब होता है डिसोबीडिएंट, जो चीज़ किसी की मानते नहीं ना, जो चीज़ ओबे नहीं करते उसको बोलते हैं डिफाइंट। ओके, ऐसे कुछ ना कुछ फर्जी बच्चे मिल जाते हैं हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान में तो मिल ही जाते हैं। 191 डिफॉरेस्टेशन सभी को पता है, cutting down of trees in the large area. भैया जो फॉरेस्ट में जो अपने पेड़ मड़ कट रहे हैं उसको बोलते हैं डिफॉरेस्टेशन, जो कि नहीं होना चाहिए। बहुत बेसिक वर्ड है, लेकिन मैंने तब भी ले लिया क्योंकि मैं एक भी वर्ड मिस नहीं कर रहा हूँ, because I believe in honesty. एक एक वर्ड पढ़ाऊंगा दोस्तों, मैं आपकी हेल्प करूँगा, देखना। डिफ्यूज़ मतलब होता है दोस्तों रिड्यूस टेंशन, किसी का टेंशन कम कर देना, उसको बोलते हैं डिफ्यूज़। मैंने ट्रिक ये बनाई थी इसकी कि भैया कोई बंदा फ्यूज़ है, फ्यूज़ बोलते भैया क्यों तेरे फ्यूज़ उड़े हुए हैं, तो वो बंदा फ्यूज़ था, तो मैंने जाके उसको कर, कर दिया, डिफ्यूज़ कर दिया, मैंने उसको एंटरटेन कर दिया, बढ़िया से जोक सुना दिया, तो वो हो गया डिफ्यूज़, ठीक है, तो डिफ्यूज़ हो गया। तो बस मैंने इस तरीके से मैंने याद किया था, बहुत शानदार था। जोक से याद आ गया तो एक मैं आपको जोक सुना देता हूँ। तो क्या हुआ भैया, एक बढ़िया से एक लड़का था, लड़का जाके डॉक्टर के पास, डॉक्टर साहब ये थे, लड़का गया, लड़का डॉक्टर से बोला डॉक्टर साहब मेरा क्या बोलते हैं ये ऊपर वाला ये दांत दर्द कर रहा है, बहुत हो रहा है, तो इसका कुछ करो। तो डॉक्टर साहब ने क्या किया, पहले पाँच दस मिनट उसको देखा और उसका नीचे वाला दांत उखाड़ दिया उसका। तो बाद में वो आईना में देख रहा क्या डॉक्टर साहब ये क्या किया आपने, हमारा दांत ये वाला उखाड़ दिया, दर्द तो इसमें था। तो डॉक्टर देखते देखते बोला पाँच मिनट के बाद, कहने लगा वो क्या हुआ, वो जो ऊपर वाला दांत को ये नीचे वाले दांत पर खड़ा होकर कुतर रहा था, अब देखता हूँ साले को मैंने उखाड़ दिया, अब कहाँ खड़ा होता है वो। समझ में आया? अब अब समझ में आया होगा क्या हुआ। डॉक्टर ने इतना खतरनाक काम किया, मन तो किया डॉक्टर के दो, लेकिन डॉक्टर ने जो बात बोली मुझे बड़ा मज़ा आया भाई, मतलब अब कहाँ से खड़ा होगा वो, ठीक है। तो ये जो छोटा सा जोक था डिफ्यूज़ हो गया। डिलज मतलब होता है a large amount of rain और वाटर, बोलते हैं डिलज को बोलते हैं दोस्तों बाढ़। जो बाढ़ आ जाती ना वेस्ट बंगाल में आ गई थी, यहाँ वहाँ अम्फान तूफान आ गया था, ठीक है, उड़ीसा उड़ीसा में, तो इसको बोलते हैं डिलज मतलब बाढ़। अच्छा वर्ड है, ध्यान रखिएगा। 194 को बोलते हैं डेमोग्राफर, बोलते हैं a person who studies changes in number of birth, मतलब जो होता है जो जन्म का विवरण रखता है, मतलब गांव में ऐसा होता है उसको बोलते हैं डेमोग्राफर। वो पूरे खानदान का हिसाब रखेंगे कि भाई इनके दादाजी का नाम क्या था, दादाजी के बेटे का नाम क्या था, उनके बेटे का नाम क्या था, पूरा कौन कौन बच्चे पैदा हुए क्या है, जिस तरीके से एक सेंसस में लिखते हैं ना पूरी फैमिली में कितने लोग हैं, इसलिए ऐसे डेमोग्राफर बंदे होते हैं जो पूरा ध्यान रखते हैं कि कितने पैदा हुए कितने मरे, उसको बोलते हैं डेमोग्राफर, नाम ही डेमो है।
195 को बोलते डिनाउंस। डिनाउंस मतलब होता है दोस्तों टू क्रिटिसाइज स्ट्रांगली, किसी की निंदा करना, उसको बोलते हैं डिनाउंस करना। मान लो जैसे अभी एक बहुत ही गंदी मूवी आई थी, किसकी, रणबीर कपूर की आई थी और कैटरीना कैफ की, मन लग तो रहा था कि बढ़िया बढ़िया एक्टर है तो कुछ अच्छा होगा। जग्गा जासूस नाम की हम गए थे भैया, हमारे दो सौ रुपये वेस्ट हो गए। बहुत ही बकवास मूवी, इतनी गंदी मूवी मैंने ज़िंदगी में नहीं देखी अपने। तो मैं उस चीज़ को बहुत ज़्यादा डिनाउंस करूँगा, क्रिटिसाइज़ करूँगा। वैसे तो मेरा फेवरेट है ये, है ना, मतलब फेवरेट क्या, बहुत अच्छा बंदा है ये भी, ये भी बहुत शानदार है, लेकिन उनकी फर्जी जो मूवी थी ना, मेरा दिमाग ख़राब हो गया, तो मैं उसको करूँगा denounce, denounce to criticise strongly. Okay, 196 को बोलते हैं डेप्लोरेबल। डेप्लोरेबल मतलब होता है वेरी बैड। जो लोग जो दोस्तों बहुत ज़्यादा मतलब मस्ती लड़ाई दंगा करते हैं, रेप मेप कर देते हैं, बहुत गंदे गंदे काम करते हैं, उसको बोलेंगे वेरी डेप्लोरेबल वर्क, है ना। डेप्लोरेबल, डेप्लोरेबल जो काम किया उसको बोलते हैं वेरी बैड। अच्छा वर्ड है ये भी, बिल्कुल ध्यान रखिएगा, ज़रूर एग्जाम में देखिएगा, आपको सारे इंपॉर्टेंट वर्ड हैं। बस फोकस होकर पढ़ना, खत्म करने वाले हैं अपन अच्छे से, आपके 200 वर्ड टॉप क्लास के कंप्लीट हो जाएंगे अगर आप सिंसेरिटी से पढ़ लिया आपने तो। डिपोजिशन मतलब होता है टेस्टिमनी, ये बहुत अजीब सा वर्ड है, ये याद नहीं होता, तो मैंने इसको याद क्या किया था भैया, एक टेस्टिमनी मतलब होता है गवाह। तो भैया गवाह जो इधर खड़ा है जज साहब से बोल रहा है वो <clears throat> कि भैया भैया मैं जब उधर जो मर्डर हुआ तो मैं उस, उस पोजीशन पर वहाँ था ही नहीं, है ना, मैं उस पोजीशन पर था ही नहीं जहाँ उस एरिया मर्डर हुआ, तो उस जगह मेरी पोजीशन थी नहीं, मैं तो भैया पाँच किलोमीटर दूर अपना काम कर रहा था। तो मैंने ऐसे ट्रिक बनाई थी कि भैया वो जज गवाह बोल रहा है जज साहब से कि भैया उस टाइम पे मैं उस पोजीशन पे था ही नहीं जहाँ मर्डर हुआ, मैं उस पोजीशन पर उस जगह पे था ही नहीं। तो बस वहाँ से मैंने ट्रिक बना ली कि डिपोजिशन की बात हो रही, मतलब टेस्टिमनी, कोई ना कोई गवाह वाली बात है, तो ऐसे मैंने लिंक किया था। 198 को बोलते हैं डीरेल। डीरेल मतलब होता है to come off a railway track. भैया अपनी ट्रेन जो पटरी पर से उतर जाती है उसको बोलते हैं डीरेल। बिल्कुल बेसिक वर्ड, कोई टेंशन की बात नहीं। 199 सेकंड लास्ट है डिसिक्रेशन। क्या है? डेसिक्रेशन, ठीक है, डिसेक्रेशन बोलते हैं, desecration. Treatment of something sacred with disrespect. मैंने एक बार फिर से बता चुका हूँ कि एक बार अभी मैंने एक फेसबुक फोटो देखा था, बहुत ही गंदा, एक लड़के ने शंकर जी की पिंडी पर लात रख के बढ़िया जूता पर और फोटो खिंचवा रहा था कमीना, मन तो कर रहा था उसको पकड़ के धन दो बिल्कुल, कि मतलब ऐसा बकवास काम करा। तो उसने क्या किया, डी सीक्रेट किया, डिसेक्रेशन किया, मतलब किसी पवित्र चीज़ का असम्मान किया, डिसरिस्पेक्ट किया उस, उस पिंडी का, उस मूर्ति का और भगवान का, तो उसको बोलते हैं डिसेक्रेशन। अच्छा वर्ड ध्यान रखिएगा, और डी हटा देंगे तो सेक्रेशन हो जाएगा, पवित्र हो जाएगा, है ना, ये तो पता ही होगा। 200 लास्ट वाला फाइनल कहते हैं डेस्परेट। डेस्परेट मतलब होता है फीलिंग इन्वॉल्विंग ग्रेट विलिंगनेस। भैया जैसे मुझसे कोई बोला कि एक काम करो, आ, कल भैया शूटिंग है, कल कौन आ रहा है, अपनी वो कैटरीना कैफ आ रही है, और कल अपना नोरा फतेही आ रही है, और कल अपना मतलब ब्यूटीफुल ऐश्वर्या राय आ रही है, तो भैया मैं डेस्परेट हो जाऊंगा मिलने के लिए कि भैया मैं उनसे मिलकर आऊँगा, है ना। तो मुझसे कोई बोलेगा Gourav Tilthiya इतना डेस्परेट होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है मिल लेना, लेकिन इतना डेस्परेट क्यों हो रहा है। तो मतलब मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट दिखाऊंगा कि भैया मैं इन लोगों से मिलूंगा, शानदार शानदार लोगों से, शाहरुख खान, शाहरुख खान से मिलूंगा, ऋतिक रोशन से मिलूंगा। तो बस वो बंदे डेस्परेट होते ना, उसको बोलते हैं। मोस्टली आपने ये वाली टर्म सुनी होगी कि लड़का, ये लड़की है प्यारी सी शानदार सी, है ना, कैटरीना कैफ, और ये फर्जी सा लड़का, ये इस लड़की के लिए डेस्परेट है, मतलब बिल्कुल यही चाहिए उसको, भले ये अब इसमें कुछ दम वम है नहीं है, कुछ इंप्रूवमेंट करना नहीं, लाइफ में कुछ ग्रो करना नहीं है, और सीधा बोलना कि भाई तुम भी मुझे पसंद हो, कैसे पसंद हो, उसको तो शाहिद कपूर पसंद है, अब तुम शाहिद कपूर बन जाओ, वो तुम्हें पसंद कर लेगी। तो मतलब यह है कि डेस्परेट हो जाते हैं लड़के लोग, ठीक है।
बस दोस्तों बहुत ईमानदारी से बहुत मेहनत से पढ़ा दिया, आपने अपना इंपॉर्टेंट समय मुझे दिया, उसके लिए धन्यवाद। कमेंट करके बता दो Gourav Tilthiya ने कैसा पढ़ा है, मज़ा आया कि नहीं, इंटरटेनमेंट हुआ कि नहीं, कुछ समझ सीखने को मिला कि नहीं, मेन पार्ट ये है, सीखने को मिला कि नहीं। शेयर कर दें एक बंदे को जिसके चेहरे पे आप स्माइल देखना चाहते हैं, कोई ना कोई आपका दोस्त, फ्रेंड, गर्लफ्रेंड जो भी होगी उसको शेयर करें, उसको बताएँ कि यार यहाँ से पढ़ो, इंप्रूव करो, फुल इंटरटेनमेंट के साथ, क्योंकि Gourav Tilthiya मस्त तरीके से पढ़ाता है। बिकॉज मुझे पता है कि मैं बहुत शानदार पढ़ाता हूँ, क्योंकि मैंने बहुत मेहनत करी इस चीज़ के लिए। लाइक करके अपना प्यार दिखा दें भैया कि भैया वीडियो कैसा था। कोई सपोर्ट नहीं करता, लाइक नहीं करता, बट आप तो हेल्प करिए मेरी। पीडीएफ की अगर ज़रूरत पड़ेगी, लगता है कि शानदार पढ़ा है, मैं रिवीजन करूँगा, तो पीडीएफ करने के लिए टेलीग्राम को करना पड़ेगा ज्वाइन, और वहाँ रोज़ एक वीडियो अपलोड होता है और धूम मचा दो। बहुत स्लो ग्रोथ होगी लेकिन अच्छी होगी, बिकॉज मैं मतलब फालतू बात नहीं करूँगा, आपकी ग्रोथ जरूर होगी थोड़ा थोड़ा करके, ठीक है। अभी आपकी हेल्प करने के लिए डिस्क्रिप्शन में पूरे one part one, part two, part three, part four, part five देख लूँगा और बाकी की चीज़ भी डाल दूंगा। आप अगर इंटरेस्टेड हो, टाइम है, सिंसियर हो, तो जाकर देख लेना ज़रूर से, भले टू की स्पीड में देखना, देख, देखना ज़रूर। और दुनिया की सबसे खतरनाक और सबसे इंपॉर्टेंट बात, revision is the key, never underestimate the power of revision. जितने भी I S, I P S बन के बैठे दोस्तों, वो भी कंसिस्टेंट रिवीजन करते हैं। That's why they are playing at the peak level, that's why they succeed, है ना। तो अगर आपको भी सक्सीड होना है तो रिवीजन के पावर को अंडर एस्टिमेट मत करना, कंसिस्टेंट हार्डवर्क करना, पाँच से छः घंटे हर दिन पढ़ना, हर दिन, भले दुनिया इधर की उधर हो जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन पाँच छः घंटे हर दिन पढ़ना और खुद दिल पे हाथ रख के बोलना कि हाँ मैं पाँच छः घंटे पढ़ाई करता हूँ, मेरा सिलेक्शन होगा। आईने में खुद को देख के बोल देना क्या मैं पाँच छः घंटे हर दिन पढ़ाई करता हूँ। अगर करते हो ना तो फिर खुद को कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ भाई मेरा एग्जाम निकलेगा, और नहीं करते हो तो खुद को पता चलेगा कि मेरा एग्जाम कितने और कितना टाइम लगेगा। तो सब कुछ आपके ऊपर है, it depends on you that how you achieve your goal. Okay, बस दोस्तों इतना ही बताना था। Thank you so much. Never ever give up, be consistent towards your goal and be proud of who you are and never ever give up. एक बार फिर से बोल रहा हूँ, नेवर एवर गिव अप, कभी गिव अप मत करना, भले कितनी दिक्कत आए, कोई दिक्कत नहीं, फेस करेंगे। चलो, थैंक यू सो मच।